दाल भट्टा। हाँ इसे दाल भट्टा ही कहते हैं और ये बैंगन वाली दाल है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनी है, स्वाद इसका लाजवाब है। जिसको बैंगन बिल्कुल पसंद ना हो, वो भी इसे एक बार खा ले तो बार बार खाएगा। तो चलिए recipe की शुरुआत करते हैं। मैं हूँ आपकी दोस्त सेविता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और देखिए यहाँ पर दो बैगन मैंने काट कर ले लिए हैं, पानी में भिगो कर रखा है और आधा कटोरी दाल भिगो कर रखी है आधा घंटा पहले। इसमें आधी दाल चने की है और आधी दाल अरहर की है। आप किसी भी दाल से इसे बना सकते हैं, लेकिन चने की दाल आप ज़रूर डालिएगा, उससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और मैं सिर्फ दो लोगों के लिए बना रही हूँ। यहाँ मैंने ले लिए हैं टमाटर, मिर्ची, प्याज, लहसुन। टमाटर थोड़े ज़्यादा ही लीजिएगा और अगर आपके पास लहसुन अदरक का पेस्ट है तो आपको लहसुन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कुकर में थोड़ा सा तेल ले लिया है, कुकिंग ऑयल लिया है, जीरा राई डाला, प्याज, लहसुन, मिर्च भी हम साथ में ही डाल देंगे। झटपट बनने वाली ये दाल है और टेस्टी भी है। बस इन्हें ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इसके बाद हम इसमें ड्राई मसाले डालेंगे। हाँ, एक पिंच हींग भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब टमाटर डाल देते हैं। इसके बाद हम ड्राई मसाले डालेंगे, हल्दी मिर्च, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च। लाल मिर्च मैंने थोड़ी सी ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हैं। धनिया पाउडर भी डाल दिया है। और आप चाहें तो गरम मसाला डालें, वरना इसमें गरम मसाला तो हमें पसंद नहीं है, इसलिए मैं डालती नहीं हूँ। अब बैगन भी डाल दिया है और नमक डाल दिया एक चम्मच, और भीगी हुई दाल हम इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ों को डाल के जस्ट मिक्स करना है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। चाहे तो आप पानी डालने के बाद मिक्स कर लीजिए, मैंने मिक्स कर लिया है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ पानी। तो पानी इसमें मैंने डाला है एक गिलास करीब, आप अपने अंदाज से डाल लीजिएगा। और पानी डालकर इसकी लिड लगा लेंगे। एक सीटी मीडियम फ्लेम पे और दो सीटी लो फ्लेम पर मैं दे दूँगी। कुकर ठंडा होने के बाद हम खोलेंगे। देखिए कुकर यहाँ ठंडा हो गया है, तीन सीटियाँ हो गई है। और अब चेक करते हैं हम। तो यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो गई हैं। इन्हें थोड़ा मैश कर लेंगे इस तरह से। सारा अच्छे से कुक हुआ है तो अच्छे से मैश हो जाता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी डालकर मैं इसे थोड़ा सा पतला करूँगी। देखिए पानी डाल के मिक्स कर दिया है और इसे एक बॉईल आने देंगे हम। हाँ, इसमें मैं डाल देती हूँ ग्रेटेड अदरक। अगर आप लहसुन अदरक का पेस्ट डालते हैं तो आपको अलग से अदरक नहीं डालना पड़ेगा। मैंने नहीं डाला था इसलिए डाल दिया है। और अच्छे से बॉईल आने दिया है। बॉईल आने के बाद इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए हम इसमें लगाएंगे तड़का। तो दूसरे बर्तन में पलट दिया है मैंने उसे। और तड़का पैन में मैं डालूँगी दो चम्मच देसी शुद्ध घी, ये स्वाद को और बढ़ा देगा। और इसमें हम डालेंगे लाल मिर्चें।
ये मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं है, तड़के वाली मिर्च ही है। और साथ ही इसमें जाएगा करी पत्ता। तो लो जी, करी पत्ता भी डाल दिया है। और इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। तो ये भी डाल दिया है। गैस का फ्लेम मैं कर दूँगी अब बंद, नहीं तो मिर्च हमारी जल जाएगी। मिक्स करेंगे और दाल में डाल देते हैं ये गर्मा गर्म तड़का इस दाल भट्टे में तो इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। ये सिंपल सी बैंगन वाली दाल जिसे हम कहते हैं दालभटा, बहुत ही टेस्टी लगता है। गर्मा गर्म चावल के साथ तो बहुत ज़्यादा, रोटी के साथ भी आप खा सकते हैं। हमारे यहाँ जब भी जल्दबाजी हो या कहीं बाहर से हम आए हों और खाना बनाना हो जल्दी जल्दी तो बस यही हम कुकर में बना लेते हैं। स्वाद भी, सेहत भी और टाइम भी बच जाता है। कैसी लगी आपको मेरी ये सिंपल सी recipe? कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you.